भाई रक्षाबंधन का त्यौहार आने वाला है और हर कोई अपने तरीके से इस त्यौहार को मनाने की तैयारी में लगा हुआ है। कोई कपड़े खरीद रहा है, कोई राखी खरीद रहा है, तो कोई ढेर सारी मिठाई बनाने के बारे में सोच रहा है। पर आपको पता है, त्यौहार अपने साथ आते हैं तो ढेर सारी खुशियाँ लाते हैं, पर साथ में ढेर सारा खर्चा भी लाते हैं। तो क्यों ना कम खर्चे में टेस्टी मिठाई बनाएं आज। जी हाँ दोस्तों, City Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बिल्कुल पाँच मिनट से भी कम टाइम में बनने वाले टेस्टी पेड़े बनाएंगे आज राखी के लिए। इसके लिए सबसे पहले चाहिए एक कप नारियल का बुरादा और इसी कप से नापते हुए एक चौथाई कप चीनी और दो इलायची लेकर आपने इसका पाउडर बना लेना है, यानी मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेना है। है ना कितना सिंपल सा तरीका। और अब इसमें डालेंगे एक कप milk powder. वही कप लेना है जिससे आपने सभी नाप बराबर नापने हैं। और अब इसको हमने बाइंडिंग करने के लिए यहाँ अपना फ्रेश क्रीम डाल देंगे। भाई दूध की मलाई है तो बहुत बढ़िया है। और स्वाद बढ़ाने के लिए आप चाहें तो एक चम्मच देसी घी डाल सकते हैं, पूरी तरह ऑप्शनल है। इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा हमें डालने की ज़रूरत नहीं है, ड्राई फ्रूट्स भी डालने की ज़रूरत नहीं है और सबसे बड़ी बात भाई गैस जलाने की ज़रूरत नहीं है। इससे आसान और बढ़िया मिठाई आपको कहीं मिलने वाली नहीं है। बस थोड़ी-थोड़ी मलाई डालते हुए इसको हमने आपस में मिक्स कर लेना है सभी चीज़ों को, बिल्कुल जब तक जब तक कि ये एक डो की फॉर्म में ना आ जाए। आप देखेंगे मिक्स करते करते धीरे धीरे ये एक आटा सा तैयार हो जाएगा और जितनी भी ज़रूरत है उतनी आपने मलाई ऐड करनी है। आप यहाँ दूध भी डाल सकते हैं, पर दूध से क्या है कि बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं चलती है मिठाई। पर कंडेंस्ड मिल्क भी डाल सकते हैं। कंडेंस्ड मिल्क है तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं तो ये हमारे दूध की मलाई काम करेगी और ये मिठाई हमारी पंद्रह बीस दिन तक भी ख़राब नहीं होने वाली है। और ये देखिए, बातों ही बातों में हमने पेड़े का आटा तो तैयार कर लिया है। देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। और धीरे-धीरे ये जो है अपना, इस क्योंकि इसके अंदर नारियल का बुरादा डाला है तो वो अपना भी तेल रिलीज़ करता है। तो देख सकते हैं आप कि कितना कम सामान डाला है हमने। तो रक्षाबंधन पर इस बार आपको बहुत ज़्यादा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग महंगी मिठाइयाँ अफोर्ड नहीं कर सकते वो तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। यकीन जाने पैसा तो बचेगा बचेगा ही, ढेर सारी तारीफ़ें भी मिलेंगी क्योंकि इसका स्वाद बहुत लाजवाब है। और ये देखिए इस तरह से ये एक डो की फॉर्म में आ गया है। बस अब क्या करना है, आपने मन चाहे साइज़ के पेड़े बना लेने। बहुत सिंपल, बहुत आसानी से बन जाते हैं।
पाँच मिनट भी नहीं लगते इस मिठाई को बनाने में। जब मैंने बनाई तो बच्चों को पता ही नहीं चला कि ये मिठाई मैंने बनाई तो कैसे बनाई और कब बनाई, पर जब मैंने उनको ये मिठाई खिलाई तो बहुत ज़्यादा पसंद आई उन्हें। और ये देखिए, इस तरीके से हमने सभी पेड़े बना के तैयार कर लेने हैं, वन बाय वन, जितने भी बड़े साइज़ की आपको पेड़े चाहिए। और सबसे बड़ी बात है, बाज़ार से मिठाइयाँ लाते हैं ना तो पता नहीं वो कैसे हाथों से बनी है। घर में अगर पूजा का कार्यक्रम हो तो अंदर से मन को खुशी नहीं मिलती कि बाहर से मिठाई लाए हैं, पता नहीं कैसे बनी है कैसे नहीं बनी। पर घर की मिठाई से अगर आप पूजा करेंगे ना तो मन शांत रहेगा। एकदम स्वच्छ तरीके से आप अपने घर में मिठाई बनाएं और अपने भगवान को प्रसन्न करें। और देखिए, ऊपर से सजाने के लिए आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं, पूरी तरह ऑप्शनल है। मैं यहाँ पिस्ता लगा रही हूँ क्योंकि मेरे पास रखा हुआ था। आप बिना ड्राई फ्रूट के भी ये मिठाई खा सकते हैं, बहुत मज़ेदार है। ये देखिए, है ना कितनी सुंदर और स्वादिष्ट भी है। ये देखिए, मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। भाई इसी बात पे वीडियो को लाइक तो कर दीजिए, आप भूल जाते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को कर दे लाइक और मुझे कमेंट करके बताएं आज की रेसिपी कैसी लगी। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ मज़ेदार रेसिपी के साथ। Bye bye.